तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का Objective क्वेश्चन करने वाले हैं। और ये Objective क्वेश्चन की संख्या कितनी रहेगी तो हंड्रेड रहेगी, यानी कि सौ Objective क्वेश्चन करेंगे। हालांकि यही Objective क्वेश्चन मैं कल के लाइव क्लास में कराई थी, लेकिन कल का लाइव क्लास बहुत ही बेकार गया क्योंकि बहुत ज़्यादा बाहर से नॉइजिंग आ रही थी और इसीलिए मुझे उस वीडियो को डिलीट भी कर देनी पड़ी, यहाँ तक कि उस वीडियो को रिमूव कर दिया गया। तो बस बस जो मैं आप लोगों को कल के लाइव क्लास में Objective क्वेश्चन कराई थी ना, पूरा नहीं हो पाया था, हंड्रेड Objective क्वेश्चन नहीं करा पाई क्योंकि बाहर से बहुत ही ज़्यादा नॉइजिंग आ रही थी, बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी। उसी Objective क्वेश्चन को आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को करा रही हूँ। यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि कल का लाइव क्लास जो हुआ था ना, उसके बदले में आज का ये वीडियो अपलोड हो गया है। वही Objective क्वेश्चन हम लोग आज के इस वीडियो में करेंगे, टोटल हंड्रेड Objective क्वेश्चन। और आप लोगों को पता होगा कि सिर्फ तीन दिन, सिर्फ तीन दिन और पूरा Objective ख़त्म। आज है पहला दिन, यानी कि आज के पहले दिन में हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन करेंगे। उसी तरह तीन दिनों में हम लोग तीन सौ Objective क्वेश्चन करेंगे। और आप लोगों के टेंथ क्लास के उर्दू के बुक में टोटल थर्टी एट यानी कि अड़तीस चैप्टर है और थर्टी एट चैप्टर में हम टोटल तीन सौ Objective तैयार किए हैं। और आप यूँ कह सकते हैं कि तीन सौ Objective क्वेश्चन कम नहीं होता है। थर्टी एट चैप्टर को मिलाकर टोटल तीन सौ Objective क्वेश्चन तैयार की हूँ, यानी कि जितना भी Objective क्वेश्चन टेंथ क्लास के उर्दू के बुक से हो सकता है वो टोटल है तीन सौ। मतलब कि आप लोगों के एग्ज़ाम में जो भी क्वेश्चन पूछेगा इन्हीं तीन सौ Objective क्वेश्चन में से पूछेगा, ये ज़रूर बात याद रखिएगा। और पूरा Objective क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा इन तीन दिनों में। तो आज है पहला दिन, आप लोग तैयार हो जाइए हंड्रेड Objective क्वेश्चन करने के लिए। और इसी तरह दो दिन और बचेगा, ठीक है। और दो दिन में हम लोग हर रोज़ सौ सौ Objective क्वेश्चन करेंगे और तीन दिन में पूरा Objective क्वेश्चन ख़त्म करेंगे। और जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में Objective क्वेश्चन पूछेगा इन्हीं तीन सौ Objective क्वेश्चन में से पूछेगा, याद रखिएगा ये बात, ठीक है ना। ये मैं अपने तजुर्बे के हिसाब से कह रही हूँ, मैं आप लोगों को गारंटी दे रही हूँ, क्योंकि जितना भी मैं Objective क्वेश्चन और जो भी मैं पिछले सेशन के स्टूडेंट को पढ़ाई हूँ ना, उससे हमें तजुर्बा बहुत ज़्यादा मिला है। और इसी बेस पर मैं आप लोग को कह रही हूँ कि जो भी आप लोग के एग्ज़ाम में Objective क्वेश्चन पूछेगा ना, इसी तीन सौ Objective क्वेश्चन में से पूछेगा, ये याद रखिएगा। तो चलिए फटाफट आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फटाफट चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है और आप यूँ कह सकते हैं कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन है। सारा Objective क्वेश्चन आप डायरेक्टली यूँ कह सकते हैं कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ही है, ठीक है, इसका हम लोग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद से कल जो हम लोग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे ना, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि वो मेरे हाथों द्वारा तैयार किया हुआ रहेगा। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम लोग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे गए सवाल से। ठीक है ना, यानी कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सवाल है। और सबसे पहला सवाल क्या है कि हम खुदाए अज़ोज़ल में जुल जलाल किसके लिए आया है, आप लोगों को पता है, बहुत ही आसान सवाल है ये। हम खुदाए अज़ोज़ल में जुल जलाल जो है वो खुदा के लिए आया है, तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि शबनम क्या है। ऑप्शन ए में है उर्फ, बी में है खिताब, सी में है लक़ब और डी में है तखल्लुस। बताइए, इतना आसान सवाल आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा गया है। आप लोगों को पता है कि शबनम एक तखल्लुस है, तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल देखिए, जिस नज़्म में प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाए उस नज़्म को क्या कहते हैं? तो उस नज़्म को हम लोग नात कहते हैं। Option number B is the correct answer. ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि आप लोग ज़रूर चैप्टर को पढ़ें। चैप्टर को अगर आप लोग पढ़ लेंगे तो फिर आप लोगों के लिए सारे क्वेश्चन का आंसर देना हलवा लगेगा। ठीक है, एकदम आप लोग चुटकियों में ये सभी क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। चार नंबर सवाल देखिए कि सुहैल अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में है गया, बी में है पटना, सी में है भागलपुर और डी में है मुजफ्फरपुर। इसका सही जवाब हो जाएगा option number B Patna. Option number B is the correct answer. जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर बी लगाया है बिल्कुल सही जवाब है। आप लोग साथ साथ आंसर बताते चले। पाँचवा सवाल देखिए, पाँचवा सवाल है कि भाभी जान की गैर मौजूदगी में, भाभी जान की गैर मौजूदगी में रुकैया भाभी दिल बहलाने और वक्त काटने के लिए क्या करती थी? ऑप्शन ए में सिलाई व कढ़ाई करती थी, बी में रिसाला पढ़ा करती थी, सी में टीवी देखती थी और डी में खतूत लिखा करती थी। आप लोगों को पता है कि भाई यहाँ पर गलती से भाभी जान लिखा गया है, भाई जान रहेगा। तो आप लोगों को पता है कि भाई जान की गैर मौजूदगी में रुकैया भाभी जो है ना दिल बहलाने और वक्त काटने के लिए खतूत लिखा करती थी। तो option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, छः नंबर सवाल कि नूर की ज़िद क्या है, यानी कि नूर का उल्टा शब्द क्या है, यानी कि विपरीतार्थक शब्द, अपोजिट वर्ड क्या है। तो नूर का ज़िद जो है ना वो होता है जुल्मत। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट, सात नंबर सवाल कि फ़रार किसका अफसाना है। ऑप्शन ए में है सुहैल अजीम आबादी, बी में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन, सी में है शकीला अख्तर और डी में है कमर जहाँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B doctor Mohammad Mohsin, Faraar के अफसाना निगार हैं। ठीक है, आठ नंबर सवाल कि कमर जहाँ का पहला अफसाना कौन है। ऑप्शन ए में है अहद वफा, बी में है सनम बेवफा, सी में है जुनून वफा, डी में है सिला वफा। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। कमर जहाँ का पहला अफसाना कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जुनून वफा। Option number C is the correct answer, Junoon Wafa. Nine number question की मादा परस्त सिर्फ, मादा परस्त कहते हैं जो भगवान या फिर खुदा को नहीं मानते हैं, ठीक है। तो मादा परस्त सिर्फ और डैश है, यहाँ पर खाली जगह है, खाली जगह पर क्या रहेगा? ऑप्शन ए में है हाल में जी रहे होते हैं, बी में है माजी में जी रहे होते हैं, सी में मुस्तकबिल में जी रहे होते हैं और डी में है हाल माजी मुस्तकबिल में जी रहे होते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हाल में जी रहे होते हैं। जो मादा परस्त है ना वो हाल में जी रहे होते हैं, यानी कि वो किसी के कहने पर या फिर कि कोई किस को, कोई बात सुन लिया तो किसी के कहने पर वो विश्वास नहीं करते हैं, खुद अपनी आंखों से देखते हैं, जो प्रेजेंट में हो रहा है उसको देखते हैं, खुद सुनते हैं, तभी वो विश्वास करते हैं, किसी के कहने पर या फिर सुनने पर विश्वास नहीं करते हैं। दस नंबर सवाल है कि निगार अजीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? ऑप्शन में है नफ्सियाती, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। निगार अजीम का जो आशियाना नाम का अफसाना है ना, ये एक नफ्सियाती यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर सवाल कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? ऑप्शन ए में है दो हज़ार सात ईस्वी में, बी में है दो हज़ार छः ईस्वी में, सी में है दो हज़ार पाँच ईस्वी में और डी में है दो हज़ार चार ईस्वी में। तो क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस हुई थी दो हज़ार सात ईस्वी, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं बारह नंबर सवाल कि धान के खेतों और गाय भैंस के गोबरों से कौन सी गैस बनती है? ये मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ और इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा है तो आप लोग इन सभी इन सभी सवालों का जवाब यूँ चुटकियों में दे सकते हैं। जी हाँ, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, मीथेन गैस। धान के खेतों और गाय भैंस के गोबरों से जो गैस निकलती है उस गैस का नाम है मीथेन गैस। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़ लीजिए, ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दे रही हूँ। आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो प्रत्येक चैप्टर का आप लोग को मिल जाएगा। तेरह नंबर सवाल है कि आसारिल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? ऑप्शन ए में है सर सैयद, तो जी हाँ सर सैयद अहमद खां की ही तसनीफ़ है, यानी कि क्रिएशन है, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं चौदह नंबर सवाल है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी के मुताबिक अदब समझने वालों का हल्का रोज़ बरोज़ क्या हो रहा है? ऑप्शन ए में है बढ़ता जा रहा है, बी में है घटता जा रहा है, सी में है न बढ़ रहा है न घट रहा है और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, घटता जा रहा है। अदब पढ़ने वालों का हल्का जो है ना, अदब पढ़ने वालों की संख्या बढ़ते जा रही है, लेकिन अदब समझने वालों की संख्या जो है ना वो घटते जा रही है। तो option number B is the correct answer. पंद्रह नंबर सवाल कि भीमराव की मादरी ज़ुबान क्या है, यानी कि मातृभाषा क्या है? आप लोगों को पता है कि इनकी मातृभाषा यानी कि मादरी ज़ुबान है option number A Marathi. Option number A is the correct answer. सोलह नंबर सवाल कि आगा हशर कश्मीरी का ताल्लुक किस सिन्फ से है? चैप्टर का नाम आप लोगों को पता ही है, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, यानी कि आगा हशर का ताल्लुक संबंध ड्रामा से है। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं सत्रह नंबर सवाल है कि लुत्फुर रहमान को उर्दू तदरीस के अलावा किस चीज़ से दिलचस्पी थी?
ऑप्शन ए में है सियासत, बी में है तजारत, सी में है वकालत और डी में हिकमत। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सियासत। लुत्फुर रहमान को उर्दू तदरीस के अलावा सियासत में दिलचस्पी थी। फटाफट आगे बढ़ते हैं। अट्ठारह नंबर सवाल है कि ज़मीन के बाशिंदों को कितने तरह के ग्रहण से वास्ता पड़ता है? तो दो ही तरह के ग्रहण से वास्ता पड़ता है, एक सूरज ग्रहण और एक चांद ग्रहण। तो option number A is the correct answer. उन्नीस नंबर सवाल की आर्य सिद्धांत और तंत्र किताब कहाँ लिखी गई? ऑप्शन ए में है पटना, बी में है तरेगना, सी में खगोल और डी में है गया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तरेगना। आर्य सिद्धांत और तंत्र किताब जो लिखी गई थी वो तरेगना में लिखी गई थी। फटाफट आगे बढ़ते हैं। बीस नंबर सवाल कि ज़मीन किसका तवाफ़ करती है, यानी कि ज़मीन पृथ्वी जो है ना किसका चक्कर लगाती रहती है? आप लोगों को पता है सूरज। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। इक्कीस नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद की वफ़ात कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ नौ ईस्वी में, बी में उन्नीस सौ दस ईस्वी में, सी में उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में और डी में उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। और इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ दस ईस्वी। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि गालिब का असल नाम क्या है? देखिए इतना आसान सवाल पूछा गया है आप लोगों के एग्जाम में। गालिब का असल नाम कौन नहीं जानता है? Asadullah Khan Ghalib. Option number A is the correct answer. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर भी असदुल्लाह खां गालिब है, बस यहाँ पर एन दे दिया गया है, ध्यान रखना है एन नहीं रहेगा, असदुल्लाह खां गालिब होगा, असदुल्लाह खां गालिब नहीं, ये गलत हो जाएगा। अगर आप गलती से बी को लगा देते तो गलत हो जाता, ध्यान से देख कर लगाना है, असदुल्लाह खां गालिब होगा ये वाला। Option number A is the correct answer. तेईस नंबर सवाल की गदर का वाक़या कब हुआ? ऑप्शन ए में है अठारह सौ सत्तावन, जी हाँ अठारह सौ सत्तावन में ही हुई हुआ था गदर का वाक़या। तो option number A is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। चौबीस नंबर सवाल कि शामिल निसाब मकतूब शहबाज ने किसके नाम लिखा है? यानी कि आप लोग के सिलेबस में जो शहबाज का मकतूब यानी कि ख़त पढ़ना है वो ख़त शहबाज ने किसके लिए लिखा था? तो अपनी बेटी सुगरा के नाम लिखे थे। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। पच्चीस नंबर सवाल की अब्दुल गफूर शहबाज का ताल्लुक किस सूबा से था? इनका संबंध किस सूबे से था? ऑप्शन ए में है झारखंड, बी में है बिहार, सी में है यूपी और डी में है मगरिबी बंगाल। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिहार से इनका ताल्लुक था। छब्बीस नंबर सवाल की मेहदी अफादी ने कितनी शादियाँ की? आप लोगों को पता है तीन शादियाँ की थी, मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ। Option number B is the correct answer. सत्ताईस नंबर सवाल है कि शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया है? ऑप्शन ए में है प्रेमचंद, बी में है बेदी। जी हाँ, चैप्टर का नाम ही है बेदी से इंटरव्यू, यानी कि किससे इंटरव्यू लिया गया है? बेदी से इंटरव्यू लिया गया है। तो option number B is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक किस सूबे से था? देखिए बहुत ही आसान सवाल आप लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, टेंशन नहीं लेना है, आप लोग खुद देख सकते हैं इतना आसान आसान सवाल पूछा गया है।
टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, एकदम कॉन्फिडेंस रखना है और बिल्कुल सही सही आप लोगों को आंसर देना है। अट्ठाईस नंबर सवाल है कि फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक यानी कि संबंध किस डिपार्टमेंट से था? ऑप्शन ए में है तदरीस से, बी में ऑल इंडिया रेडियो से, सी में है तनकीद से और डी में है सियासत से। सही जवाब हो जाएगा option number B All India Radio से। उनतीस नंबर सवाल है कि चकबस्त की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है रामपुर, बी में है लखनऊ, सी में है फैज़ाबाद और डी में है इलाहाबाद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Faizabad. Option number C is the correct answer. तीस नंबर सवाल की शामिल नज़्म यानी कि आप लोगों के बुक में जो नज़्म कविता दी गई है मनाजिर फितरत या फिर मनाजिर कुदरत के नाम से, उसके शायर कौन है? और इसके शायर मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ वो है चकबस्त। तो option number C is the correct answer. I hope आप लोगों ने सी लगाया होगा जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, इकतीस नंबर सवाल है कि जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में है दो हज़ार चार ईस्वी में, बी में है दो हज़ार पाँच ईस्वी में, सी में है दो हज़ार तीन ईस्वी में और डी में है दो हज़ार छः ईस्वी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो हज़ार चार ईस्वी में जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल हुआ था। बत्तीस नंबर सवाल कि परवेज शाहदी ने किस साल मैट्रिक किया? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ पच्चीस, बी में उन्नीस सौ छब्बीस, सी में उन्नीस सौ इकतीस और डी में है उन्नीस सौ बत्तीस। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका भी ऑप्शन नंबर ए होगा उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में। तैंतीस नंबर सवाल की मर्ज़ तनफ़्फ़ुस से किसकी मौत हुई थी? याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मर्ज़ तनफ़्फ़ुस से जिसकी मौत हुई थी उनका नाम है Parvez Shahidi. Option number C is the correct answer. चौंतीस नंबर सवाल है कि बिजली का खंबा के शायर कौन है, यानी कि जो नज़्म है बिजली का खंबा, इसके राइटर कौन है, शायर कौन है? इसका सही जवाब हो जाएगा option number D Nida Fazli. Option number D is the correct answer. पैंतीस नंबर सवाल की निदा फाजली ने अपनी नज़मों में समाज के किस तबके के मसाइल को उभारा है? तो मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ, कमज़ोर तबके के मसाइल को उभारा है। Option number C is the correct answer. छत्तीस नंबर सवाल ऑन the screen है कि नज़्म बहुत आसान थी पहले, किस तरह की नज़्म है? ऑप्शन ए में है पाबंद नज़्म, बी में है नज़्म मुअर्रा, सी में है आज़ाद नज़्म और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आज़ाद नज़्म है ये। सैंतीस नंबर सवाल कि सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है सैयद अहमद जाफ़री, बी में सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, सी में सैयद अहमद अली जाफ़री और डी में है सैयद जाफ़री। इसका सही जवाब हो जाएगा option number B Syed Mohammad Ali Jafri. सिर्फ अली लगा देना है तो वो उनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला सवाल है कि नज़्म खड़ा डिनर के शायर कौन है, खड़ा डिनर के लिखने वाले कौन है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा option number A Syed Mohammad Jafri ने खड़ा डिनर नाम के इस नज़्म यानी कि कविता को लिखा है और इस नज़्म में खड़ा डिनर का बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ाया है। पूरी नज़्म मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आई होप आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। थर्टी नाइन नंबर सवाल है कि रिजिज किस सिन्फ़ शायरी का हिस्सा है? तो ये जो रिजिज है ना, ये ये मरसिया से रिलेटेड है, यानी कि ये मरसिया का हिस्सा है। Option number C is the correct answer. चालीस नंबर सवाल कि जिस नज़्म में किसी के मरने पर गम का इजहार किया जाए उस नज़्म को कहा जाता है मरसिया, यानी कि option number B is the correct answer. Forty one number सवाल कि गालिब की आवाज़ दाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे, यानी कि उनके जो बाप दादा थे वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे। ऑप्शन ए में है ईरान, बी में है सऊदी अरब, सी में अफगानिस्तान और डी में है इराक। राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का option number A Iran. Iraq और ईरान में आप लोग फंस जाते हैं, लेकिन ध्यान में रखिएगा ईरान लगाना है। Option number A is the correct answer. बयालीस नंबर सवाल है कि शायर की हैसियत से गालिब की तबीयत कैसी थी, तो वो थी जिद्दत पसंद। Option number B is the correct answer. याद रखिएगा शायर की हैसियत से गालिब की तबीयत जिद्दत पसंद थी। तैंतालीस नंबर सवाल कि शौक के वालिद का नाम क्या था। ऑप्शन ए में है आगा अली खां, बी में है मिर्ज़ा अली खां, सी में अमजद अली खां, डी में अहमद अली खां। सही जवाब हो जाएगा option number A Agha Ali Khan. Option number A is the correct answer. चौवालीस नंबर सवाल कि मसनवी ज़हर इश्क में किसकी लड़की का तज़किरा हुआ है। ऑप्शन ए में है बादशाह की लड़की, बी में है नवाब की लड़की, सी में है सौदागर की लड़की। तो जी हाँ, सौदागर की लड़की का ही जिक्र हुआ है, तो option number C is the correct answer. चौवालीस का सी हो गया। आगे बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर सवाल कि शौक लखनवी का पूरा नाम क्या है। ऑप्शन ए में है तकद्दुस हुसैन खां, बी में है तसद्दुक हुसैन खां। तो जी हाँ, तसद्दुक हुसैन ही खां होगा। Option number B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, नसीम की वफ़ात कितने साल की उम्र में हुई। ऑप्शन ए में है तीस, बी में है चौंतीस, सी में है चालीस और डी में है बयालीस। तो नसीम की वफ़ात यानी कि मौत हुई थी चौंतीस साल की उम्र में। Option number B is the correct answer. सैंतालीस नंबर सवाल है कि मसनवी बकावली किस मसनवी का किरदार है। ऑप्शन ए में है जज्बा मोहब्बत, बी में है सहरुल बयान, सी में है गुलजार नसीम और डी में है सोज व गदाज़। सही जवाब हो जाएगा फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर सी गुलजार नसीम इस मसनवी का किरदार है बकावली। ठीक है। फोर्टी एट नंबर सवाल कि गंगा प्रसाद कोल दयाशंकर नसीम के कौन थे। तो गंगा प्रसाद कोल जो थे ना वो दयाशंकर नसीम के वालिद यानी कि पिताजी थे, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं फोर्टी नाइन नंबर सवाल कि मुसफ़ी की जाय पैदाइश कहाँ है, यानी कि इनकी पैदाइश कहाँ हुई। ऑप्शन ए में है लखनऊ, बी में है अमरोहा, सी में है बनारस और डी में है गाजीपुर। सही जवाब तो आप लोगों को दिख ही रहा होगा। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी अमरोहा बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। मुझे पता है कि आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगा रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया। पचास नंबर सवाल है कि कौन मशहूर शायर मसफ़ी के शागिर्द थे। ऑप्शन ए में है आतिश, बी में है गालिब, सी में है मोमिन और डी में है अनीश। सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए आतिश। आतिश जो है वो मसफ़ी के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट थे। ठीक है, तो यहाँ पर पचास क्वेश्चन कंप्लीट होता है और पचास क्वेश्चन बाकी रह गया है, उसको भी हम लोग फटाफट कर रहे हैं। देखिए इक्यावन नंबर सवाल आ चुका है, लेकिन उससे पहले अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दे और शेयर कर दे फटाफट। इक्यावन नंबर सवाल देखिए कि मुबारक अजीमाबादी के वालिद का नाम क्या है, यानी कि पिताजी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में फ़िदा हुसैन वामक, बी में अता हुसैन, सी में मोहिउद्दीन सालिक, डी में है रज़ा हुसैन। इसका सही जवाब हो जाएगा option number A Fida Hussain Wamak. Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट।
बावन नंबर सवाल कि जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? तो उस गज़ल को गैर मुरद्दफ़ कहते हैं। Option number C is the correct answer. तिरपन नंबर सवाल है कि अहमद फ़राज़ किस मुल्क से हैं? ऑप्शन ए में हिंदुस्तान, बी में अफ़गानिस्तान, सी में पाकिस्तान और डी में ईरान। तो अहमद फ़राज़ जो थे ना वो थे पाकिस्तान से। Option number C is the correct answer. चौवन नंबर सवाल फिफ्टी फोर कि हसन नईम का सन पैदाइश क्या है? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ तेईस ईस्वी, बी में उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी, सी में उन्नीस सौ पच्चीस और डी में उन्नीस सौ छब्बीस। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई थी। पचपन नंबर सवाल है कि परवीन शाकिर किस हैसियत से मशहूर है? ऑप्शन ए में है गज़ल गो, तो जी हाँ गज़ल गो से, यानी कि गज़ल लिखने की वजह से ये मशहूर है, तो ऑप्शन नंबर ए ही हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं छप्पन नंबर सवाल कि इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब हुआ था? ऑप्शन ए में है 2003, बी में है 2004, सी में 2005 और डी में है 2006। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2004 ईस्वी में इरफान सिद्दीकी का इंतकाल हो गया। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं संतावन नंबर सवाल की शामिल निसाब दोहे के शायर कौन है? ऑप्शन ए में है फिराक गोरखपुरी, बी में है अख्तर गोरखपुरी, सी में है ज़फ़र गोरखपुरी और डी में है मुजफ्फ़र गोरखपुरी। सही जवाब आप लोगों को तो दिख ही रहा है, जी हाँ option number C is the correct answer, Zafar Gorakhpuri दोहे के शायर हैं। दोहा में कितने मिसरे होते हैं? ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान सवाल है। दो से दोहा, दो से दो, यानी कि दोहा में दो मिसरे होते हैं। Option number A is the correct answer. उनसठ नंबर सवाल कि उर्दू में गीत की शमूलियत किस शायरी के ज़रिए हुई? ऑप्शन ए में है फ़ारसी, बी में है अरबी, सी में है हिंदी और डी में है अंग्रेज़ी। तो उर्दू में गीत की शमूलियत जो हुई थी वो हुई थी हिंदी के ज़रिए, तो option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं साठ नंबर सवाल की सलाम मछली शहरी कब पैदा हुए? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ उन्नीस, बी में उन्नीस सौ बीस, सी में उन्नीस सौ इक्कीस और डी में उन्नीस सौ बाईस। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में सलाम मछली शहरी की पैदाइश हुई थी। इकसठ नंबर सवाल है कि उर्दू शायरी का पहला दबिस्तान कौन है? ऑप्शन ए में है दबिस्तान दिल्ली, बी में है दबिस्तान दक्कन, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, दबिस्तान दक्कन। बासठ नंबर सवाल है कि आज़ाद आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में नए रियासतों की तश्कील किन बुनियाद पर अमल में आई? तो ऑप्शन ए में है सियासी, बी में है जोग्राफियाई, सी में है लिसानी और डी में है मजहबी। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लिसानी। Option number C is the correct answer. तिरसठ नंबर सवाल कि अफसाना सेकंड हैंड के अफसाना निगार कौन है? ऑप्शन ए में है हरि मोहन झा, बी में है वैकोम मोहम्मद बशीर, सी में है इंदिरा गोस्वामी और डी में है महाश्वेता देवी। और इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा option number B Vaikom Muhammad Basheer. Option number B is the correct answer. वात्रक नदी किस सूबे में वाक़ी है? तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि वात्रक नदी जो है ना वो गुजरात में वाक़ी है, यानी कि गुजरात में है वात्रक नदी। Option number D is the correct answer. पैंसठ नंबर सवाल कि कर्नाटक की ज़ुबान क्या है? लो इतना आसान सवाल पूछा गया है, कर्नाटक में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो कन्नड़ भाषा बोली जाती है। Option number A is the correct answer. सोचिए इतना आसान सवाल आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। छियासठ नंबर सवाल है कि केतु किस जुर्म में जेल जाता है? ऑप्शन ए में है चोरी के जुर्म में, बी में शराबनोशी के जुर्म में, सी में है जिना के जुर्म में और डी में है जंगल काटने के जुर्म में। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, जंगल काटने के जुर्म में केतु जो है ना वो जेल जाता है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि आसाम में कौन सी भाषा बोली जाती है, कौन सी ज़ुबान बोली जाती है? ये भी बहुत ज़्यादा आसान है, वो आसामी भाषा बोली जाती है। Option number B is the correct answer. Sixty eight number सवाल कि पिशाची अपभ्रंश से कौन सी ज़ुबान निकली है? तो पिशाची अपभ्रंश से निकली है पंजाबी ज़ुबान। Option number B is the correct answer. उनसठ नंबर सवाल है कि बारिश की एक सुबह किसकी तख्लीक है? ऑप्शन ए में है अमृता प्रीतम, बी में है सीताकांत महापात्रा, सी में है अरुण कोल्हटकर और डी में है के सच्चिदानंद। सही जवाब हो जाएगा option number B Sitakant Mahapatra. सत्तर नंबर सवाल कि शामिल निसाब नज़्म वह मुलाकात किस ज़ुबान की नज़्म है? ऑप्शन ए में है तमिल, बी में है मलयालम, सी में है मराठी और डी में है उड़िया। और इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मलयालम। वह मुलाकात जो है ना ये मलयालम ज़ुबान की नज़्म है। Option number B is the correct answer. इकहत्तर नंबर सवाल कि पढ़ेगा किस तरह का फेल है? अब यहाँ से ग्रामर का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। पढ़ेगा जो है ये किस तरह का फेल है, यानी कि किस तरह की क्रिया है? ऑप्शन ए में है माजी, बी में है हाल, सी में है मुस्तकबिल और डी में है मुज़ारा मुज़ारे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इकहत्तर का? पढ़ेगा से क्या पता चल रहा है कि ये काम जो है ना, पढ़ने का काम वो मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर में होगा, यानी कि इकहत्तर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मुस्तकबिल। ठीक है। बहत्तर नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में ख़िताब कौन है? ख़िताब आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में है अमीर शरीयत, बी में है खान बहादुर, सी में है शेख और डी में है शाद। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी खान बहादुर जो है ना ये एक ख़िताब है। तिहत्तर नंबर सवाल की मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर क्या रहना चाहिए? तुम कहाँ जाते और यहाँ पर खाली जगह पर क्या रहना चाहिए? ऑप्शन ए में है है, बी में है हो, सी में है हूँ और डी में है है। तो तुम कहाँ जाते हो, यानी कि option number B is the correct answer. ये तो कॉमन सेंस वाली बात है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। चौहत्तर नंबर सवाल है कि मगरिब की ज़िद क्या होगी, यानी कि मगरिब का विपरीतार्थक शब्द अपोजिट वर्ड क्या होगा? ऑप्शन ए में है मशरिक, तो क्या मशरिक होना चाहिए? तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, मशरिक। मशरिक इज़ द करेक्ट आंसर. पचहत्तर नंबर सवाल है कि ईंट से ईंट बजाना का मतलब क्या होगा? ऑप्शन ए में है ईंट तोड़ना, बी में सख्त मुसीबत आना, सी में है गुस्सा होना और डी में है नसीहत निस्त व नाबूद करना। तो इसका सही जवाब होना चाहिए आप लोगों के हिसाब से, बताइए क्या इसका सही जवाब हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, निस्त व नाबूद करना। ठीक है, ईंट से ईंट बजाना का मतलब होता है निस्त व नाबूद कर देना। छिहत्तर नंबर सवाल कि शौक का मुतरादिफ क्या है, यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ कौन सा है? ऑप्शन ए में है ज़ौक़, बी में है लुत्फ़, सी में है खौफ और डी में है शाइक। तो इसका सही जवाब हो जाएगा छिहत्तर का ऑप्शन नंबर ए ज़ौक़। शौक़ का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या है? ज़ौक़। सतहत्तर नंबर सवाल की बागीचा, बागीचा इस इस्म की कौन सी किस्म है? बागीचा जो है ना इस्म की कौन सी किस्म है? ऑप्शन ए में इसमें आला, बी में इसमें मुसग्गर, सी में इसमें सौत और डी में इसमें हालिया। आप लोग को पता है कि बागीचा जो है ना ये इस्म की कौन सी किस्म है? तो ये है इसमें मुसग्गर। जी हाँ, option number B is the correct answer, क्योंकि बागीचा से पता चल रहा है कि ये बाग से छोटा है, छोटा होना पता चल रहा है, तो इसमें मुसग्गर। मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ इसमें मुकब्बर, इसमें मुसग्गर किसे कहते हैं उर्दू ग्रामर में, अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। ठीक है, सेवेंटी एट नंबर सवाल है कि रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? बहुत ही आसान सवाल है, मैं आप लोग को बताई भी हूँ। रुबाई में चार मिसरे होते हैं। Option number D is the correct answer. Seventy nine number सवाल है कि मदह का ताल्लुक किस सिन्फ़ शायरी से है? ऑप्शन ए में है गज़ल, बी में है रुबाई, सी में है कसीदा और डी में है मसनवी। Right answer of this question is option number C. जी हाँ, option number C is the correct answer, कसीदा से है मदह का ताल्लुक। ठीक है, अस्सी नंबर सवाल है कि इसमें जमा की मिसाल है। इसमें जमा यानी कि जिससे पता चले कि वो एक प्लूरल प्लूरल वर्ड है। ऑप्शन ए में है फ़ौज, बी में है लड़कियाँ, सी में है लड़की और डी में है औरत। तो साफ साफ जाहिर हो रहा है। अस्सी नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लड़कियाँ। इसे पता चल रहा है कि लड़कियाँ में बहुत सारी लड़कियाँ, यानी कि एक जमा वर्ड है, जमा लफ्ज़ है, प्लूरल वर्ड, बहुवचन। इक्यासी नंबर सवाल है कि काम करने वाले को क्या कहते हैं? तो काम करने वाले को कहा जाता है फ़ाइल। तो option number B is the correct answer. वही फेल कहते हैं काम को और मफूल कहते हैं किसको? जिस पर काम का असर पड़े। ठीक है, बयासी नंबर सवाल है कि इस्म अगर गिनती में एक से ज़्यादा हो तो उसको क्या कहते हैं? तो इस्म अगर गिनती में एक से ज़्यादा हो तो उसको जमा कहते हैं ना। कोई भी एक से ज़्यादा सामान क्या कहलाता है? जमा, यानी कि प्लूरल, बहुवचन कहलाता है। तो option number B is the correct answer. तिरासी नंबर सवाल है कि किसी के किसी काम के करने का शक किस फेल में मिलता है? तो किसी काम को करने का शक जो है ना वो मिलता है एहतमाली में। Option number A is the correct answer. ये मैं आप लोग को ऑलरेडी उर्दू ग्रामर में पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़ लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करेंगे आप लोग को प्रत्येक वीडियो उर्दू ग्रामर का मिल जाएगा। ठीक है, चौरासी नंबर सवाल है कि जेल में कलमा कौन है? ऑप्शन ए में है वाई, बी में है वाई, सी में है झगड़ा, डी में है वगड़ा। तो जेल में कलमा जो है ना दिख जा रहा है आप लोगों को, वो है ऑप्शन नंबर सी झगड़ा। कलमा कहते हैं जिस लफ्ज़ का कुछ ना कुछ मतलब हो।
ठीक, पचासी नंबर सवाल है कि अहमद लकड़ी की कुर्सी पर बैठा है, इस जुमले में फ़ेल कौन है? बहुत ही आसान सवाल पूछ दिया गया है, फ़ेल यानी कि इस जुमले में क्रिया कौन है? तो पचासी का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बैठा। ठीक है, option number D is the correct answer. छियासी नंबर सवाल है कि सही जुमला मुंतखब कीजिए। ऑप्शन ए में है अर्जुन ने देखा, बी में है अर्जुन देखा, सी में है अर्जुन से देखा और डी में है अर्जुन ने देखी। सही क्या होगा इसका? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अर्जुन ने देखा। ठीक है ना, ये सही जुमला है। सत्तासी नंबर सवाल है कि गाय का मुज़क्कर क्या है? गाय का मुज़क्कर, ऑप्शन ए में है भैंस, बी में है भैंसा, सी में है बैल और डी में है बछड़ा। बहुत ही आसान सवाल है। गाय का मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग होगा क्या? जी हाँ, सी, बैल। बैल हो गया पुल्लिंग और गाय हो गई क्या? स्त्रीलिंग यानी कि मुअन्नस। ठीक है, अट्ठासी नंबर सवाल है कि मुतज़ाद अल्फाज की मिसाल है। मुतज़ाद यानी कि एक दूसरे के अपोजिट वर्ड के मिसाल है, यानी कि यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम्पल दिया गया है। बताइए सही जवाब क्या होगा। ऑप्शन ए में नशीब व फराज, बी में ख़त व किताबत, सी में है रंज व गम, डी में है हुस्न व जमाल। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ, नशीब व Faraz, option number A is the correct answer. नवासी नंबर सवाल है कि गज़ल का गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको क्या कहते हैं? बताइए। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको कहते हैं मक्ता। मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ ना, तो देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया गया है। Option number B is the correct answer. इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B. नब्बे नंबर सवाल है कि कलमा जामिद की मिसाल है। कलमा जामिद की मिसाल आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है पहाड़, बी में है पढ़ना, सी में है लिखना और डी में है सुनना। सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, पहाड़। ये है जामिद की मिसाल। ठीक है, इक्यानवे नंबर सवाल है कि अहमद पटना जा रहा है, इसमें फ़ेल क्या है, यानी कि क्रिया कौन सा है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जा रहा है। जाना फ़ेल है यानी कि क्रिया है और अहमद एक फ़ाइल है जो कि जाने का काम कर रहा है और पटना हो जाएगा मफऊल जिस पर असर पड़ रहा है, पटना जाने का काम हो रहा है। ठीक है, बानवे नंबर सवाल कि मिर्ज़ा असदुल्लाह का गालिब में गालिब क्या है? बहुत ही आसान सवाल पूछा है, ये तो आप लोगों को पता है ना, गालिब तखल्लुस है। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट, देखिए इतना आसान आसान सवाल आप लोगों के एग्जाम में पूछता है। चलिए तिरानवे नंबर सवाल है कि फ़िक्र की जमा क्या होगी? ऑप्शन ए में मुफक्कर, सी में अफकार, सी में तफक्कुर और डी में इनमें से कोई नहीं। फ़िक्र की जमा मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताई हूँ कि फ़िक्र की जमा होती है क्या? अफकार। जी हाँ, option number B is the correct answer. चौरानवे नंबर सवाल है कि ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए में इसमें आला, बी में इसमें ज़र्फ़, सी में सिफत और डी में फ़ेल। ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? तो ज़हीन जो है ना वो एक सिफत है, ठीक है, यानी कि एडजेक्टिव है जो कि तालिब इल्म की विशेषता को बता रहा है कि तालिब इल्म कैसा है, ज़हीन है, यानी कि ज़हीन तालिब इल्म। तो option number C is the correct answer. पंचानवे नंबर सवाल है कि तुम आए थे कौन सेगा है? ऑप्शन ए में है वाहिद गायब, बी में है वाहिद हाजिर, बी में है बी में है वाहिद हाजिर, सी में है जमा हाजिर और डी में है वाहिद मुतकल्लिम। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाहिद हाजिर। जी हाँ, option number B is the correct answer. ये क्या होता है वाहिद गायब, जमा हाजिर, वाहिद मुतकल्लिम? ये सेगा मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ उर्दू ग्रामर में, तो अभी तक अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़िए। लिंक मैं आप लोगों को बोल रही हूँ बार बार कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ प्लेलिस्ट का लिंक पर क्लिक करेंगे तो प्रत्येक वीडियो आप लोगों को उर्दू ग्रामर का मिल जाएगा। ये सेगा ज़रूर पढ़ लीजिएगा, नहीं तो आप लोगों का सेगा से ये क्वेश्चन छूट जाएगा, ठीक है, तो ज़रूर सेगा को पढ़ लीजिए। छियानवे नंबर सवाल है कि माजी बईद की पहचान कीजिए। ऑप्शन ए में है वह आया, बी में है वह आया है, सी में है वह आया था, डी में है वह आता था। सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माजी बईद, यानी कि वो आया था, यानी कि उसको आए हुए बहुत देर हो चुका है, उसी को कहते हैं माजी बईद। Option number C is the correct answer. Ibn Maryam किसकी मिसाल है? संतान संतानवे नंबर सवाल। ऑप्शन ए में है लक़ब, बी में है उर्फ, सी में है कुन्नियत और डी में तखल्लुस। इब्न मरियम किसकी मिसाल है? ये बहुत आसान सवाल है और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसका भी ऑप्शन नंबर सी कुन्नियत ही होगा। इब्न मरियम किसकी मिसाल है? तो कुन्नियत की। Option number C is the correct answer. अंठानवे नंबर सवाल है कि इसमें तादाद की पहचान करें। ऑप्शन ए में है स्कूल, बी में है कलम, सी में है ग्यारह और डी में है घर। इसमें तादाद संख्या बताना है, तो संख्या तो एक ही दिख रहा है ग्यारह, यानी कि option number C is the correct answer ग्यारह। निन्यानवे नंबर सवाल है और दो क्वेश्चन बचा हुआ है, बताइए। निन्यानवे नंबर सवाल की कुफ्र की ज़िद बताइए। ऑप्शन ए में है काफिर, बी में है कफ़ार, सी में है ईमान, डी में है मुसल्लम। ठीक है, और इसका सही जवाब होगा निन्यानवे का कुफ्र की ज़िद होता है, यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द है ईमान। Option number C is the correct answer. कुफ्र का उल्टा क्या होता है? ईमान। ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। अब देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का, हंड्रेड नंबर सवाल, यानी कि सौ नंबर सवाल और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन क्या है कि रुबाई की जमा क्या होगी, यानी कि प्लूरल वर्ड बताना है रुबाई का, ठीक है, बहुवचन। ऑप्शन ए में है मुरब्बा, बी में है रुबाइयात, सी में है अरबा और डी में है रुबाइयों। सही जवाब बता दीजिए, लास्ट क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का। जी हाँ, सौ का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रुबाइयात। रुबाई का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन होता है रुबाइयात। Option number B is the correct answer. तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है total hundred objective question complete. आज Day 1 था, आज क्या था? Day 1, यानी कि पहला दिन था और पहले दिन हम लोग सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। अब और दो दिन बचा हुआ है, कल भी हम लोग करेंगे हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है।
और फिर परसों यानी कि तीसरे दिन भी हम लोग हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे और सिर्फ तीन दिन में हम लोग तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। और जो भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा इन्हीं तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछेगा। ध्यान रहे कि कल का जो हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे ना सौ, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब आज के इस day 1 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कल का डे टू। तो कल के डे टू में ज़रूर जुड़ना है आप लोगों को, ज़रूर आप लोगों को कल का वीडियो देखना है। अगर आप लोग नहीं देखते हैं तो आप लोग ज़िंदगी भर पछताएंगे, क्योंकि जो भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराती हूँ आप लोगों को पता है कि उसी में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है तो आप लोग जाकर देख सकते हैं, पिछले सेशन के स्टूडेंट का अभी भी कमेंट भरा पड़ा है हमारे कम्युनिटी में, ठीक है, जाकर देख सकते हैं। सभी स्टूडेंट मतलब बताए हैं कि हमसे पढ़कर, हमारे इस Gyapan Academy के चैनल से पढ़कर उन्होंने उर्दू में 98 तक स्कोर किया है। 98, सोचिए 98। तो आप लोग को क्या लगता है कि आप लोग का 98 नहीं आ सकता है? बेशक आ सकता है, ये तो ध्यान में ज़रूर रखिएगा कि आप लोग का 95 प्लस तो आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए तो आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अभी तक अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है ना। कल का डे टू में आप लोगों को ज़रूर जुड़ना है, कल डे टू है और जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, इसीलिए मैं आप लोगों को पहले ही बता दे रही हूँ कि कल दूसरा दिन होगा और आप लोगों को कल का वीडियो ज़रूर देखना है। भले ही आप लोग खाना भूल जाइएगा लेकिन कल का वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।